नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों, वैसे तो मैं हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड वीडियोस अपने चैनल पे लाता रहता हूं, लेकिन आज का वीडियो दोस्तों बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से आप बेहद कम जगह में, छोटे से छोटे जगह में एक खास डिजाइन का सीढ़ी किस तरह से आप बनवा सकते हैं। इससे आपकी जगह की बचत होगी, साथ ही साथ सीढ़ी देखने में भी बहुत ज़्यादा शानदार लगता है। दोस्तों आपके साथ जिस सीढ़ी का डिज़ाइन शेयर करने वाला हूं उसको आठ बाई दस फीट के रूम में बनाया जा रहा है। दोस्तों सीढ़ी रूम की अगर साइज किया जाए तो आठ फीट ये चौड़ा है और दस फीट ये लंबा है। दोस्तों कुछ इस तरह से ये आठ फीट का आपको सामने से दीवार दिख रहा है, ये आठ फीट का है, मैं आपको दिखा रहा हूं। और वीडियो पे बने रहिए दोस्तों, सीढ़ी का डिजाइन आपके साथ शेयर करूंगा और किस तरह से बनाया जा रहा है कि इतने कम जगह में सीढ़ी बन रहा है और देखने में किस तरह से ये सीढ़ी लगता है दोस्तों, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये हमारा आठ फीट का एक ये दीवार हो गया, ठीक है। अब बाएं साइड वाला दीवार को भी दिखा देता हूं और उसके बाद हम लोग सीढ़ी की जो मेंशन वगैरह है सब पे बात करेंगे। ये देखिए, ये जो बगल वाला दीवार है, जो लंबाई है, ये दस फीट का रखा गया है। दोस्तों स्टेप की ऊंचाई की अगर बात करते हैं तो स्टेप का ऊंचाई बिल्कुल नॉर्मल रखा गया है, तब इतनी दूरी पे आया है। अगर एक से डेढ़ इंच अगर स्टेप की ऊंचाई को बढ़ा दिया जाए तो ये दूरी और भी दोस्तों घटाया जा सकता है, लेकिन मैं ऐसा करने की सलाह आपको बिल्कुल भी नहीं देता हूं, क्योंकि सीढ़ी का स्टेप अगर ज़्यादा ऊंचा हो जाएगा, जैसे कोई कोई सात इंच का बनवा लेते हैं, साढ़े सात का बनवाते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए दोस्तों। बुजुर्ग लोग जो है, जिनकी उम्र हो चली है, उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है वैसे सीढ़ी में चढ़ने के लिए। आप चलिए सीढ़ी पे चढ़ता हूँ और आपको एक एक चीज़ की जानकारी मैं आपको देता चलता हूँ। ये देखिए, ये हमारा, ये देखिए कुछ इस तरह से ये, ये हमारा एंट्रेंस हो गया, सीढ़ी रूम में एंट्रेंस हो गया है। ये देखिए, ये एक यहाँ पे एंट्रेंस आप देख रहे हैं। आगे चलिए, स्टेप वाइज आप देखते चलिए, ये दो स्टेप आपको दिया गया है। ये जो आपका स्टेप है ये बहुत ही चौड़ा दोस्तों बनाया गया है और उसको बीच से कटिंग किया गया है कुछ इस तरह से। आप वीडियो पे बने रहिए, लास्ट तक देखिए। आपको हर चीज अगर समझ नहीं आई तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मुझे नहीं लगता है कि किसी को इसको समझने में दिक्कत होगी दोस्तों। ये देखिए, फिर हमारा आप स्टेप काउंट करते चलिए ताकि आपको आसानी हो। कुछ इस तरह से ये सीढ़ी बनाया गया। ऊपर तक मैं आपको दिखाऊंगा, इसलिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। ये देखिए, फिर यहाँ पे कटिंग में जहाँ जहाँ लैंडिंग है दोस्तों, लैंडिंग में आपको कट मार देना बीच से, और ज़्यादा कुछ करना ही नहीं है इसमें। और इस तरह का डिज़ाइन, इस तरह का आपको ये पेशकश किस तरह का लग रहा है दोस्तों, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप हमारे इस डिज़ाइन से कितना ज़्यादा सहमत है या फिर असहमत है, तो भी कमेंट करके बता सकते हैं कि इसमें और क्या सुधार किया जा सकता है। मुझे नहीं लगता है कि इसमें कोई दिक्कत होने वाली है, फिर भी कंस्ट्रक्शन लाइन में जो है वो बहुत सी संभावनाएं रहती है। फिर यहाँ से देखिए ये ऊपर तक चला जाएगा, यहाँ काम होना बाकी है, काम होगा जिस तरह से मैं आपको जो है वो वीडियो के माध्यम से जानकारी शेयर करूंगा। अब चलिए मैं आपको दिखा देता हूं कि ये सीढ़ी एक्चुअल में दिखता कैसा है, एक्चुअल में किस तरह से दिखता है सीढ़ी वो आप देख लीजिए। तो ये देखिए मैं ऊपर चढ़ रहा हूँ, थोड़ा सा तो रिस्क ले रहा हूँ, लेकिन आपको परफेक्ट नज़ारा मिले इसलिए मैं दीवार पर चढ़ के, ये देखिए आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं, इससे बहुत कुछ जो है वो क्लियर हो जाएगी। किसी भी मिस्त्री को दे दीजिएगा, वो आसानी से आपको इस तरह का सीढ़ी जो है वो बना करके दे देगा। यहाँ पर देखिए ये कट मारा गया है, तीन जगह आपको कारीगरी दिखाना है दोस्तों, जहाँ जहाँ लैंडिंग है वहाँ वहाँ कारीगरी आपने दिखा दिया तो बस आपका काम जो है वो हो जाएगा। और 8 से 10 फीट में बना हुआ ये बहुत खूबसूरत डिज़ाइन मुझे लग रहा है। आप भी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, बताइए मुझे कि ये सीढ़ी आपको किस तरह का लग रहा है दोस्तों। कुछ इस तरह से जगह का सही उपयोग करते हुए अब बेहद खूबसूरत डिज़ाइन है सीढ़ी का। फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।